मैं हूँ आभी दुसायन शेक आपका खेर मगदम है फोर टीवी न्यूज करनाटक एक्सप्रेस में मोटर वैकल एक्ट जुर्माने की रक्म में हो सकती है कमी ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर नितीन गड़केरी ने मोटर वैकल एक्ट में बड़ी तब्दिली करके वहां संचारी नियमों का उलंगन करने पर जुर्माने की रक्म में भारी बढ़ोतरी करके जनता की वाट लगा दीती अब जनता की कटनाई और आक्रोश को देखते हैं जुर्माने की रकम में कमी की गई है बीजेपी सरकार के राज गुजरात में इस कानून पर कड़ा विरोध किया गया तो मजबुरन जुर्माने की रकम में कमी करनी पड़ी वेस्ट बंगल में सरकार ने इस कानून को मानने से ही इनकार कर दिया अब महराष्ट्रा में भी विरोध हो रहा है इसको देखते हुए अब करनाटका में भी जुर्माने की रकम में कमी करने की कल सीयमेडूर अपपा ने जानकारी दी है हेलमेट ना होने पर सौग की बज़ाए हजार ऐसे ही जुर्मानों में दस गुना बड़ोतरी हुई थी अब जनता चैन की सांस लेगी पूजा के नाम पर इज़त से खेलने की कोशिश स्वामी जी बने पोलिस के महमान दिन में सादू रहकर रात में जादू करने वाले दो बाप बेटे स्वामी गनेश आचारिया और मनिकांत आचारिया का भांडा फूट गया है बेंगलूरू बनस्वाडी इलाके में धर्म और शर्दा के नाम पर महला को धोका देकर उसकी इज़त से खेलने की कोशिश करने वाले गनेश आचारिया और मनिकांत स्वामी ने बेंगलूरू कल्यान नगर की एक परेशान महला को धोका देकर संकटाों का परिहार करने के बहाने उसकी इज़त से खेलने की कोशिश किया है सौमी जी ने कुंडली में शर्प दोश के चलते पूजा किया और इस पूजा के सामान को कुके सुब्रमनियम में विसरजित करने की बात कहकर महला को कुके ले गए वहां लौज में ठहर कर कहा कि हमसे शाररिक संबनाओ तो स गिरफ्तार कर चुकिये गनेश स्वामी की तलाश जारी है डीके शूकुमार के लिए कानून को नहीं बदला जा सकता आरोग्य मंत्री स्री रामलू डीके शूकुमार की गिरफ्तारी पर कल बैंगलूरू में वक्कली का समूदा ने बड़ी रैली का आयोजन किया था इस मा देखें सब कुछ कानून के तहट ही हो रहा है कानून से बढ़ कर कोई नहीं है डीके शूकुमार के लिए कानून को बदला नहीं जा सकता परजया परभुत में सब को अहतेजाज परदर्शन करने का हक है मगर सरकार की जैदादों को नुकसान पहुंचाना ठीक नहीं कहा आरोगे मंत्री ने सबी आतंकित हैं इन पत्तरों के कारण शिक्षक विद्यार्थी घायल हो रहे हैं इसकूल की छट तंदुरुस्त है खिडिकियों को जाली लगाई गई है दर्वाजे बंद करने पर भी न जाने कहां से पत्तरों की बरसात हो रही है बीयों और पॉलिस को बुला कर दिकाया ग हो रहा है बहरेहाल जो भी हो अगर इन पत्तरों के गिरने से किसी विद्यार्थी को नुकसान पहुंचे तो इसका जिम्मेदार कौन होगा अब पोशक भी अपने बच्चों को इस स्कूल में भेजने से कत्रा रहे हैं क्या कोई इस मामले की तह तक पहुंचे गा यह सवाल उड़ता है हमारे देश को सेकुलिरिजम की अवश्यक्ता नहीं कलड कर परवाकर भट मंगलूर के रामकिष्णा मट में आयोजित स्वामी विवेकानन जी के शिकागो भाशन की 125 वी सालगिरा पर स्वच भारत स्रेष्ट भारत कारेकरम का उदगाटन करते वे आरेसेस मु कर चलना है हमारे देश में ये पहले ही से चल रहा है हमने फार्सियों को देश में आश्रिय दिया उनकी जन संक्या 63 हजार से भी ज्यादा है मगर इनों ने कभी अपने लिए अलप संक्या का दरजा नहीं मांगा देश कभी भी सेकुलिरिजम के विरुद नहीं था मगर इन छक्के छुड़ाए सांसद ने चिक बलापूर जिला सिडल घटा तालुक का के तैसिलदार दफ्तर में पिछले 15 दिनों से भारतिय सेना के निवरत सैनिक मंजुनात धरना दे रहे हैं इनको सरकार ने जमीन देने का वादा किया है मगर अब तक जमीन नहीं मिली पिछले 10 साल तो घुसा हुए और तैसिलदार की क्लास लेते वे तीन दिन में मंजुनात को जमीन देने का आदेश दिया अगर तीन दिन में ये काम नहीं हुआ तो नोकरी से हाथ धोने की चेतावनी दी तैसिलदार को अब देखना है कि मंजुनात को कब जमीन मिलती है पूर्व कॉंग्रेस मंत्री की पत्नी पर करेंट चुराने का आरो बेंगलूरू के संजय नगर में कॉंग्रेस के पूर्व सची के एच मुनियपपा की तीन मंजिला इमारत है जिसमें जीम, पब वगेरा कमर्शियल दुकानों को किराय पर दिया गया है ये इमारत मुनियपपा जी की पत्नी नागरतना के नाम से है पिछले एक साल से यहां बिजली इस्तेमाल हो रही है मगर बिल नहीं भरा गया एक साल का बिल नौ लाग चौरासी हजार जुर्माना मिलकर कुल बाईस लाग हुए है मगर किरायदारों के नाम पर यफायार दर्ज हुआ है जब कि मकान माली के नाम से होना चाहिए था अब तक बैसकौम ने एक नोटीस भी मुनिय अपाजी की पतनी को नहीं भेजा क्या पूर्व सच्ची उसे डर गया बैसकौम वाले सवाल कर रहे हैं किरायदार निलंबित विदायकों का मामला जल्द सुनुआई से सुप्रिम कोर्ट का इनकार अधिकार के लालच में साजा सरकार को गिराने वाले जेडियस और कॉंग्रेस के 17 विदायकों के मंतरी बनने का सपना न जाने कब पूरा होगा जुलाई 12 को स्पीकर रमेश कुमार ने इन विदायकों को निलंबित करके आदेश जारी किया था इसी आदेश को चुनोती देते वे सुप्रिम कोर्ट में मामला चल रहा है मगर कोर्ट है के सुनुआई के लिए तयार ही नहीं है वकील रोहटगी ने पिछले दिनों कोर्ट से निवेदन किया था के मामले की सुनुआई जल्द हो सुप्रिम कोर्ट के कॉज लिस्ट में इस केस की तारिक 16 सेप्टमबर को थी जो अचानक से डेलिट करने पर आज वकीर ने कोर्ट से निवेदन किया तो कोर्ट ने कहा कि इस मामले में ऐसी क्या जल्दी है शायद कोर्ट को पता नहीं कि विदायकों को मंत्री बनने की जल्दी है सरकारी जमीन पर गैर कानूनी कबजा कारवाई की मांग आज गुलबरगा में मीडिया से बात करते वे स्रीराम सेना के गवरवा अदेख्ष और अंदोला करनेश वर मट के सिदलिंग महास्वामी ने बताया कि गुलबरगा जिला जेवर की तालुका के एड्रामी ग्राम में क अदेख्ष ने मिलकर ये घपला किया है इन पर सक्त कारवाई की मांग की स्वामी जी ने बीदर जिला अदिकरियों और विदायक के बीच नाराजगी शहर के विकास के लिए विदायक और अधिकरियों के बीच ताउन की जरूरत है वरना शहर के विकास में बादाप ऐसा ही मामला वीदर में नजर आ रहा है वेटरनेरी मिनिस्टर परवु चवान ने कल विद्नियान केंद्र के कारे करम के बाद मीडिया से बात करते हुए जिला अधिकारी से नाराजगी जताई कहा के पिछले की सरकार के सच्यू के छोटे-छोटे कारे करम में भी डीसी सा नहीं लिया मुझसे एक बार भी मिलने की कोशिश नहीं की खैर वो अपना काम करें मैं अपना काम करूंगा कहां मिनिस्टर ने इंडी के पास रेल इंजन में आग आज सुबा बिजापूर से शोलापूर की ओर जा रही ट्रेन के इंजन में आग दिकाई दी तो इंडी तालुका के लच्चान पड़नूर के बीच ट्रेन रोक कर रेलवे सिब्बंदियों ने आग भुजा कर बढ़ते हुए खत्रे को फिर बिजापूर से दूसरे इंजन ले जाकर ट्रेन को जोड़ा गया जिसके चलते दो घंटे की देरी हुई पोलिस की बहादूरी पर उठे सवाल बैंगलोरो के सुब्रमनियम नगर पोलिस स्थाने में आरोपी को बड़ी बेरहिमी से पीटने का वीडियो वाइरल हुआ है सब इनस्पेक्टर शिरिकांत गोडा यश्वन्त नामक आरोपी की धुलाई कर रहे हैं जिसको देखने से रोंग्टे खड़े हो जाते हैं बताया जा रहा है कि यह आरोपी किसी लड़की को छेड़ता था उस लड़की की शिकायत पर इनस्पेक्टर आरोपी को सबक सिखा रहे हैं इसका खुलासा करते हुए उत्तरवलय के DCP शशी कुमार ने बताया कि विभाग के ही किसी अधिकारी ने इस वीडियो को वाइरल किया है जो भी हो देखने में ये वीडियो पोलिस की बेरहिमी का सबूत तो जरूर देता है उप चुनाओ में होगा गट बंदन का फैसला देवे गवडा आज बेंगलूरू के JP भवन में अपने पक्ष का वेबसाइट का उदगाटन करते हुए जेडियास वरिष्ट देवे गवडा ने कहा कि उप चुनाओ में कॉंग्रेस के साथ गट बंदन रहेगा या नहीं इसका फैसला सोनिया गांधी लेंगी हमारी और से इस पर विदायकों के साथ चर्चा की जाएगी इस बार उप चुनाओ में परिवार का कोई सदे से चुनाओ नहीं लड़ेगा डीके शू कुमार पर पूचे गए सवाल पर कहा के डीके शू कुमार को हमारा समर्तन है कहा देवे गवडा ने और खबरों के लिए देखते रहिए फॉर टीवी न्यूज करनाड़क एक्सप्रेस